समाजवादी पार्टी के राष्टी अध्यक्ष अक्रेश यादो ने आजितावा के सैफ़ई में महिलाओं और बच्चियों के साथ रक्षावंधन का त्योहार मनाया है उन्होंने महिलाओं और बच्चियों से अपने कलाई बर राकी बदवाई इस दोरान उन्होंने वहाँ आए अपने समर्थकों से भेंट की सपा के राष्टी अध्यक्ष अक्रेश यादो ने कहा अगामी 2022 में समाजवादी पार्टी की हर हालात में सरकार बनेगी उन्होंने कहा जो जन्ता के बीच लोगप्रिय चेरा होगा उसको ही समाजवादी पार्टी टिकेट देगी इस बार जंता ने मन मना लिया है कि भारती जंता पार्टी को हटाना है बीजिपी की हकीकत जंता समझ चुके है भारती जंता पार्टी के गोशना पत्र में पहली बार देखा गया कि किसानों की आयदोगों नहीं करेंगे लेकिन क्या किसानों की आयदोगों नहीं हुई वाज़पा की लोग बताए कि किसे फसल की आयदोगों नहीं हुई क्या धान खरीदा गया क्या वाज़ब मोलिय मिला उन्होंने कहा जब तक कानुन विवस्ता की बात है प्रदेश में सबसे ज़्यादा कस्टोडियल डेट यूडियल डेट उत्तर प्रदेश में हुई डिप्टी स्पी के साथ क्या क्या गया जेल में डिप्टी जेलर के उपर फारिंग होती है जेल में आदमे सुरक्षित नहीं तो कहा सुरक्षा होगी उत्तर प्रदेश की जंता बदलाव चाहती है यहां के किसान नौजवान मज़ूर महिलाओं ने मन मना लिया है कि इस बार भारती जंता पार्टी की सरकार को हटाना है समाजवाली पार्टी को हिलाना है उत्तर प्रदेश की जंता बदलाव चाहती है उत्तर प्रदेश की जंता ने, किसानों ने, बुरुजगा नौजवानों ने, वैपारियों ने, हर वर के लोगों ने मन मना लिया है कि इस बार भारती जंता पार्टी का उत्तर प्रदेश से सफाया होगा अच्छा जिस तरह से अभी सोनिया गांधी ने भी मीटिंग रखी थी, विपक्ष के सारे नेताओं को बुलाने की बात की थी, आप नहीं पहुच पाई, तो किस तरह की आगे स्टेड़जी त्यार कर रही है सवाजवादी पार्टी? लगातार इसी तरह की बैठकें चलेंगी, लेकिन जो बैठक दिल्ली में हुई, वो आने वाले समय में लोकसभा चुनाओ की थी, लेकिन उससे पहले सबसे बड़ा चुनाओ देश का, उत्तर प्रदेश का चुनाओ होने जा रहा है, और उत्तर प्रदेश की जनता ने मन ब बड़ी बड़ी जगे से जरूर का जाता है कि इंट्रासेक्चर पे काम होगा लेकिन जिस तरह से काम इंट्रासेक्चर पे समाजवादी सरकार में हुआ था आज जनता के बीच में है यहीं पर एटा का बड़ा बिजली का कारखाना लग रहा था तरह का जाता है जल्डी और बिजली मिलती है यह पर बिजली के छेत में बहरती जन्ता पार्ठी ने एक यू्झिट भी बिजली महंगी करदी है यह बड़े सवाल है आज सिलिंडर की कीमत क्या है आज जो हम खाने का तेल खरीद रहे हैं उसकी कीमत क्या है चीनी की कीमत क्या है गन्ने का भी किसानों का बखाया है देनी पारी है तो ये तमाम वो सवाल है जिसके आजसवार उत्रबदेश का चुना होना है और उत्रबदेश की जनता ने इस वा प्रसासन और पुलिस और जो भी संस्ता उसकी जांच कर रही थी क्लीन चिट दे दे लेगिन जंता की जो मन में है यह वहां की जंता जो आजपास के लोग हैं जो सच्चाई जानते हैं वो सच्चाई कैसे उनके दिल और दिमाग से निकालोगे भार्टी जंता पार्टी घवराई हुई है और इसलिए लगातार जो साथी उनसे नारास्ते उन्हें मनाने में लगी है उनसे सौधा कर रही है समाजवादी पार्टी ने छोटे दलों के साथ गडवंदन के लिए रास्ता खोला है जो दल भार्टी जंता पार्टी को हमाँ चाहते हैं उन सब को साथ लेने काम समाधी पार्टी करेंगी इसको भी देखते हुए जाएं और जो उत्रपरदेश का इटावा का खास विकास हुआ है उसके बारे में भी चर्चा करते हुए जाएं तो बहुत अच्छा हो रहा है अधिर जी बंगाल का चुनाओं हुआ था बंगाल के चुनाओं ने पार्टी सब्ता ने लेकिन सब्ता नों प्यम्सी के नेताओं को बहुत परेशान किया क्या लगता ने यह बदनियस से काम करें लिए यह चुनाओं से पहले सब कुछ होना है इस तरह की लड़ाई जो पार्टी किस तरह की स्टेटीजी बना रही है सब्ता दर्टीजी आपको बता देंगे तो आप प्रचार कर दो के स्टेटीजी समयदी पार्टी की है आप सोचिए टावा में यहीं आपने देखा होगा एक डिप्टी एसपी के साथ क्या बिवार हुआ था पुलिस को अगर सबसे ज़्यादे अपमानित किसी सरकार में होना पड़ा है तो वो भार्टी जंता पार्टी की सरकार है और सबसे ज़्यादा का स्टोडियल डेथ अगर कहीं हुई है तो उत्तपदेश मोही है जुडिशल डेथ भी हो अगर कहीं हुई हो तो उत्तपदेश मोही है आज मु गटनाएं किसी प्रदेश में नियोरी जितनी उत्त प्रदेश में हो रहा है जो पर रेपोर्ट तेजस खबर